वैसे तो आईटीआई के छात्रों को पता होगा आज जो है वो अप्रेंटिसशिप मेला है। मैक्सिमम बच्चे जो है आज अप्रेंटिसशिप मेला में पार्टिसिपेट करने वाले हैं, मगर ऐसे भी बहुत सारे छात्र हैं जो अप्रेंटिसशिप नहीं करना चाहते हैं, डायरेक्ट नौकरी करना चाहते हैं, क्योंकि अप्रेंटिसशिप और नौकरी में एक विशेष अंतर होता है, वो होता है सैलरी का। अप्रेंटिसशिप में सैलरी थोड़ी कम होती है और जो नौकरी होती है, रोज़गार होता है जिसे जॉब बोलते हैं, उसमें सैलरी थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो आज 14 नवंबर पीएम अप्रेंटिसशिप मेला है, जिसके अंतर्गत 25 उत्तर प्रदेश के ज़िलों में जो है वो अप्रेंटिसशिप मेला लग रहा है। और आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा, कल जो है एक गवर्नमेंट आईटीआई में, बड़े गवर्नमेंट आईटीआई में जो है वो रोज़गार मेला लग रहा है, जिसमें नौकरी दी जाएगी, अप्रेंटिसशिप नहीं दी जाएगी। 50 से ज़्यादा कंपनियां आ रही हैं और 2000 से ज़्यादा छात्रों के लिए वहां पर जॉब निकलने वाली है। तो ऐसे में बड़ी बड़ी कंपनी भी हैं, छोटी भी हैं, और मिला जुला के कुल मिला के 50 से प्लस कंपनी और 2000 से प्लस जॉब है। तो यदि आप लोग जो है वहाँ पर पार्टिसिपेट करना चाहेंगे तो आपके लिए अच्छी खबर है। अगर आप नौकरी करना चाहते हैं तो आपके लिए ये अच्छी खबर है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी छात्रों से निवेदन है कि यदि आपने मेरा दूसरा चैनल Madam Sir Techno, जिस पे मैं आप लोगों को यूट्यूब के बारे में सिखा रहा हूँ कि कैसे आप लोग यूट्यूब पर एक से दो घंटा काम करके अपना जो है वो अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं, बेसिक से सारी चीज़ें फ्री में सिखा रहा हूँ। यदि आप इंटरेस्टेड हैं ऑनलाइन या फिर डिजिटल अर्निंग में, तो आप लोग बिल्कुल उसे ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बृहद रोजगार मेला वाराणसी, और यहाँ पर बात करें तो जो करौंदी का परिसर है, government ITI college Karaundi Varanasi, वहाँ पर जो है 15 तारीख को 15 नवंबर 2022 को 9 बजे से 5 बजे के बीच में जो है आप लोग जा सकते हैं। वहाँ पर मेले में जो है वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। 50 से अधिक कंपनियाँ आने वाली हैं, 2000 से अधिक जो है वहाँ पर रिक्तियाँ हैं, मतलब 2000 से ज़्यादा जो है वो वैकेंसी हैं, 50 से अधिक कंपनी वहाँ पर आने वाली है। 15 नवंबर 2021 2022 की बात है और यदि आप इंटरेस्टेड हैं जॉब करने में तो बिल्कुल वहां पर जा सकते हैं। यदि ऐसी ही जानकारी आपके पास आती है तो आप मुझे स्क्रीन पर दिए व्हाट्सएप नंबर पर शेयर कर सकते हैं, ताकि अपने चैनल के माध्यम से दिखाऊं तो उन बच्चों का भला हो पाए जो सच में नौकरी की तलाश कर रहे हैं। और ये खबर भेजने के लिए एक छात्र ने मुझे भेजी है, उसके बहुत बहुत धन्यवाद। आपके पास खबर आती है तो आप ज़रूर शेयर करिएगा। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।